और आज हम बात करेंगे, Is it worth doing MBBase now? क्या आप MBBase करना ठीक रहेगा? आप देखी रहे हो, पिछले कुछ सालों से, दिन पर दिन, competition इतना बढ़ते जा रहा है। आज, अगर 2023 की NEET UG की बात करूँ में, तो किस लाग बच्चों ने नेट UG दिये? उसमें से सिर्फ एक लाग बच्चों का selection होना है, इतना competition में आपको participate करना चाहिए है कि नहीं करना चाहिए, क्या इतना competition के बाद, पांच साल करने के बाद ये वर्थ है कि नहीं है, ये आपके लिए आज जानना बहुत ज़रूर है, तो आज हम data के हिसाब से आपको कि इंडिया में कित्ते डॉक्टर्स की requirement है, और क्या अगले 10 साल में डॉक्टर्स का future केसा होने वाला है, तो प्लीज ये वीडियो ध्यान से देखेगा, 2018 से बात करता हूँ, 2018 का data है जिसमें NEET UG में कित्ते participant थे, 11 लाग थे, धीरे धीरे 13 लाग हुए, 15 लाग हुए, 16 ला अपने ये तो सुना होगा, WHO की requirement है, कि हर 1000 व्यक्ति पे एक डॉक्टर होना चाहिए, तो हम current situation की बात करते है, आज की situation के चाप से, 11 लाग डॉक्टर्स करेंटी वर्किंग और प्रेजेंट है, 140 करोड की जनसंग्या में, मतलब इसका रेशो है 0.7 to 1,000, आज तो एक से भी क requirement, जो है एक होना चाहिए, उससे कम है, मतलब आज तो हम full sufficient नहीं है, क्या आने वाले 10 साल में हम हो पाएंगे, यह देखते है, मान लीजिए कि हर साल एक लाग बच्चे एड होते है, तो आने वाले 10 सालों में, आने वाले 10 सालों में किते एड हो जाएंगे, 10 लाग उसमें से 2 लाग तो ठीक है, रिटायर होंगे, उसमें हमारे पास बचेंगे 9 लाग, तो आने वाले 10 साल बाद हमारे पास 19 लाग नए डॉक्टर्स होंगे, मतलब करेंटी एट वरकिंग, 19 लाग डॉक्टर्स होंगे, 152 करोड की population हो जाएगी, करेंट में डाटे के साब से इंक्रीज होते होते कितनी हो जाएगी, तो दस साल बात ये 152 करोड के लगबग पहुंच जाएगी, अब उस समें इसका रेश्यो निकालेंगे हम, तो आएगा 1.25 पर 1000, मतलब जो मिनिमम का डाटा है वो तो हम क्रोज कर जाएगी, मतलब मिनिमम कितने दॉक्टर रिक्वा करते हैं, आज करेंटली सीटी फुल फिल्ड है, ऐसा नहीं है कि न जादा है न कम है, एक बड़ी सीटी की बात करें जैसे कि इंदो, आपको सारे स्पेस लीटीज वाले डॉक्टर मिल दाएगी, तो ऐसे एरिया में जहां पर रेश्यो काफी जादा है, 1000 पोपुलेशन के लगबग जादा ही है, वहाँ पर दस साल बात की सिच्वेशन को चलोगी, वहाँ आप प्रेक्टिस नहीं कर पाऊगी, यह मेरे मिमाना है, पर अगर सेकेंड टायस और नीचे टाउंस में आते हैं, जैसे ही बात करें, एंपी की एक सीटी एर अतला, तो वहाँ हो सकता है कि अभी कार्डियो लोजी के कोई नहीं हो, ऐसे बहुत सारी स्पेशलिटी जैसी है, जो महाँ पे नहीं मिलेगी, आज भी नहीं मिलेगी, और आने वाले दस साल में उसका स्कोप धिरे धिरे बढ़ता जाएगा, ऐसा है कि गवर्मेंट सेक्टर में काफी वेकेंसिया खाली ह आज भी काफी हद तक खाली है, काफी प्राइविट हॉस्पिडल भी खाली है, आज प्राइविट होस्पिटल में सिर्फ वर्किंग जो वड्मे रहने का काम ये सारे भी ह्म्य तो इसा कि अकर आप मेरे मानना है कि अगले 10 सालों में आपके लिए काफी सुखेंग स्थिति अगले दस साल का बाइक कुछ नंवाले अगले दस साल तक सहे अगले अगर आप सच्टिंग कर सकते हैं और कलते हों , इस साल ऎक रहा दुमा स उस एक्टपेटकार क्यों न simplesmentezentर आप करने के लिए MBBS 1st year में admission लेते हैं उसमें से सिर्फ आदे मानूं 50K सीरियस होते हैं कि हमको प्रेक्टिस करनी है हमको कुछ पढ़ना है कुछ चेंज लाना है society में वैसे आपको 50K मिलें उन 50K में भी कुछ ही रेते हैं 10 या 20K जो उसके लिए महनत कर पाते हैं और सच में अच् से 20K अगर इस category में आप लाए करते हो आपके लिए वर्थ है डूए MBBS करना आपके लिए वर्थ है आपको करना ही चाहिए क्योंकि आगे चलने के बाद हर एक इस पेसलिटी के भी अभी जैसी कि अगर आप psychiatry देख लो देख लोती है काफी रिमोट एरियाज में अभी भी नहीं मिलते न उनके लिए प्रेक्टिस करना अच्छा है वह अगर बनते है आप सिर्फ MBBS रहके तो नहीं कर पाऊगे इसके बाद आपको पीजी तो करनी होगी पीजी करने के बाद अभी आगे पात साल में जितने अगर अगले पांच साल तो सिर्फ गवर्मेंट के जितने रिक्वाइड हो पाएंगे अगर प्राइवेट प्रेक्टिस के लिए होना है तो उसके लिए बहुत लंबा अगले दस साल तक तो समय चाहिए तो मेरे इसाब सागरी इन दस से बीस अजार की केटेगरी में आप आते हो तो 21 लाग का कॉंपटिशन आपके लिए वर्त है आपको सोचने की बिज़रूत में है अगर ये वीडियो शॉर्ट है थोड़ा अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करेगा थेंक्यू एव नाइ बीस तो